Always aim high, work hard and care deeply about what you believe in and when you stumble, keep faith and when you are knocked down, get right back up and never listen to anyone who says you can't or shouldn't go on. मतलब हमेशा उचा लक्षी रखें, कड़ी मेहनत करें और इस बात की कहराई से परवा करें कि आप किसमे विश्वास करते हैं और जब आप ठोकर खाते हैं तो विश्वास बनाए रखें और जब आप लड़ खड़ाते हैं तो उटकर खड़े हो जाएं और कभी भी किसी की न सुने जो कहते हैं कि आप नहीं कर सकते या आपको आगे नहीं बढ़ना चाहिए इस कहावत के साथ आज हम बात करेंगे एक ऐसी शखसियत की जो ना सिर्फ इस कहावत पे पूरी उतरती हैं बलकि दुनिया की तमाम महिलाओं के लिए एक मिसाल भी है जी हाँ आज हम बात करेंगे इंडिया के नमबर वन बायो टेक कमपनी बायो कॉन की ओनर किरन मजुंदार शौक के बारे में जो कि ना सिर्फ एक बिलेनियर आंफ्रिपरिनियोर हैं बलकि इंडियन इंस्टिटीूट ओफ मानेजमेंट बैंगलोर की चेर परसन भी हैं जिन्हें 2014 में ओथमिर गोल्ड मेडल से नवाजा भी गया था उनके साइन्स एन केमिस्ट्री के प्रोग्रिस में आउटस्टैंडिंग कॉन्टिबूशन के लिए वह फिनेंशल टाइम में टॉप 50 बिजनिस विमिन के लिस्ट में भी है 2015 में उनको फोप्स के दुआरा दुनिया की 85th Most Powerful Women में भी चुना गया था और फिर 2016 और 17 में भी 77th और 71st पोजिशन पे दुबारा चुना गया तो चलिए शुरू करते हैं किरन मजुमदार का जन्म 23 मार्च 1903 में एक गुजराती परिवार में बैंगलोर में हुआ 1968 में उन्होंने बैंगलोर के Bishop Cotton Girls High School से अपने स्कूलिंग की फिर 1973 में B.Sc. Zoology Honors के डिगरी बैंगलोर युनिवर्सिटी से पूरी की फिर 1975 में वे Higher Studies के लिए Australia चली गई जहां से उन्होंने Melbourne University से Malting and Brewing Subject में Study की अपनी Studies पूरी करने के बाद उन्होंने खुद की BioTech Company स्टाबलिश करने की ठानी पर यह इतना आसान नहीं था खास करके एक महिला के लिए और वह भी भारतिय महिला जिसे सिर्फ खर की लक्षमी समझा जाता है बाहर निकल कर कुछ बड़ा खुआप देखने का और उसे पूरा करने का अधिकार नहीं होता पर सब बातों पर और लोगों की बकवास पर ध्यान न देते हुए किरन मजुमदार ने आगे बढ़ने की ठानी जब उन्होंने अपने प्रोजक्ट को आगे बढ़ाने की ठानी तब Bio Technology World बिलकुल भी Famous नहीं था इस कारण कोई भी बैंक उन्हें लोन नहीं दे रहा था पर किरन को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा शुरुआती दिनों में उन्हें बहुत मुश्किले आएं जैसे की बहुत कोशिशों के बाद भी मजुमदार के स्टार्ट अप के साथ कोई जुड़ना नहीं जा रहा था ऐसे में उनका पहला एंप्लॉई एक रिटायर्ट गराज मेकैनिक था बायोकॉन ने अजन इंडस्ट्रियल इंजाइम की मैनुफाक्चरिंग शुरू कर दी और USA और येरोप में एक्सपोर्टिंग भी करने लगे पहले साल में उनको इतना प्रॉफिट हो गया कि उन्होंने 20 एकट की प्रॉपर्टी खरीद ली और अपना R&D सेंटर शुरू कर दिया और उसमें कुछ नोबल ड्रक्स की खोज में लग गए और उसी मॉलेक्यूल्स और ड्रक्स को फोकस किया जिसकी उनको पता था कि आने वाले दिनों में उसकी काफ़े डिमांड होने वाली है 2004 में बायो कॉन ने अपने शेर्स मार्केट में उतारे और फिर जादा डिमांड के कारण उनके शेर्स तीन गुना ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ और फिर 1998 में उन्होंने स्कॉटलेंड के जॉन शौ से शादी कर ली तो इस तरह किरन मजुमदार ने अपने ड्रीम्स को अचीव किया तो देखा दोस्तों कैसे एक भात ये महिला इतने प्रॉब्लम्स और स्ट्रगल के बाद भी अपने ड्रीम्स को अचीव करने से नहीं रुकी और आज उन तमाम महिलाओं के लिए एक मिसाल है जो कि सपने तो देखती है पर समाज के डर से उन्हें पूरा नहीं कर पाती ऐसी महिलाओं को मैं एक बात कहना चाहूंगी कि सपने देखना और उसे पूरा करना आपका हक है लोगों के डर से या लोग क्या कहेंगे ऐसा सोच कर बैठ जाना प्रॉब्लम्स का सिलूशन नहीं है अपने अवाज को इतना उचा रखो कि लोगों की अवाज आपके कानों तक ही न पड़े और आप अपने ड्रीम्स को पूरा करने में पामियाब हो तो इसी के साथ मैं असना आप से विदा लेती हूँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें और कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज हमें जरूर दें और हमें बताएं कि नेक्स्ट वीडियो हम किस पे बनाएं और हाँ चानल को सब्सक्राइब करना न भूले थैंक यू